नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम जिंदगी बने आसान में। दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है gut brain connection with food के ऊपर। हम जान रहे हैं कि किस तरह से हम जो खुशी आसपास ढूंढ रहे थे ना, वो हमारे खुद के अंदर मौजूद है। हमें बस जानने की ज़रूरत है कि क्या हमारा जो ये शरीर है वो सही तरीके से चल भी रहा है या नहीं, क्या हम सही इंटेक उसे दे रहे हैं या नहीं, क्या हम उसे समझ पा रहे हैं या नहीं। इन सभी चीज़ों के बारे में जानने के लिए हमारे साथ है डॉक्टर भवानी जी, जो कि एक न्यूट्रिशनिस्ट है और साथ ही साथ एक वेलनेस कोच भी हैं। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है इस सीरीज़ में, क्योंकि मेरे पास इतने सारे सवाल हैं जो कई बार हमारे दर्शक भी हमें ईमेल करते हैं, जिस जिनका जवाब आप हमें इतनी खूबसूरती से दे रहे हैं। सो सबसे पहले thank you for coming in our show.
Thank you.
Sister, अभी मैं जानना चाहती हूँ कि जब हम बात करते हैं फूड और गट और ब्रेन की, ये तीनों के बीच में एक कॉमन पॉइंट आता है, वो है हमारे खुद की वैल्यूज़, हमारे खुद की जर्नी अभी तक की ज़िंदगी जीते हैं हम तो हम रोज़ खाते हैं, कितने टाइम खाते हैं वो डिपेंड करता है अलग-अलग व्यक्ति के हिसाब से, लेकिन इन सभी के बीच में एक कॉमन पॉइंट है कि क्या हम एक्चुअली खुश हैं। इसके बारे में आपका क्या कहना है?
खुश है जो आप सवाल पूछ रहे हैं तो आप देखोगे तो 90% लोग कहेंगे कि हाँ खुश हैं। खुश हैं मतलब आसपास में सब कुछ ठीक चल रहा है, खुश है, लेकिन जैसे ही 0.1% अपने मुताबिक नहीं चला तो खुशी गायब हो जाती है।
जी।
आज अगर पिता बच्चे से कहे कि बेटा एक गिलास पानी ला के दो, छोटा बच्चा है तो दौड़ दौड़ के ला के देगा, ब-, बच्चा बड़ा हो गया है तो कहेगा कि मैं होमवर्क कर रहा हूँ, मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, तो तुरंत पापा जो है वो हर्ट हो जाएगा, मम्मी कुछ कहेगी हर्ट हो जाएंगे।
राइट,
तो ऐसे अगर हम देखें तो अंदर से वो जो खुशी होनी चाहिए वो खुशी नहीं है। और आपको एक बात बताऊं, ये जो happiness का जो आपने क्वेश्चन पूछा ना, ये happiness की जो वैल्यू है ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से बहुत जुड़ी हुई है।
प्लीज़। अच्छा,
हाँ, अगर हमारा पेट, हम खुश नहीं तो पेट भी खुश नहीं रहता है, और पेट अगर खुश नहीं है तब सारी बीमारियां आती है।
तो हम भी खुश। <laughs> ट्रू ट्रू ट्रू।
<laughs> तो ये बहुत ज़रूरी है। और एक बात हम एक रिसर्च में मतलब हम लोगों ने जब किया था तो उसमें ये भी देखने को मिला, स्पेशली डायबिटिक वालों के ऊपर ये रिसर्च किया गया था, तो डायबिटीज़ वाले पता है बिल्कुल खुश नहीं रहते हैं और इस वजह से उनके शुगर लेवल्स कभी भी नॉर्मल में नहीं आते हैं।
जी। हम्म।
जब ए H B A one C निकाला जाता है रिपोर्ट तो वो बहुत ज़्यादा बताता है एट नाइन टेन लेवल, और फिर वो परेशान होते हैं, मेडिसिन लेते हैं, इंसुलिन लेते हैं।
राइट।
लेकिन उस रिसर्च में हम लोगों ने ये किया था कि उनके happiness क्वोशेंट को बढ़ाने की कोशिश की थी।
अच्छा।
जी, तो happiness क्वोशेंट को पता है कैसे बढ़ाया था? एक तो होता है कि हाँ बहुत कुछ कुछ नए नए चीज़ें किए, उनको जो पसंद था उन्होंने किया, उसमें उन्हें खुशी मिली और कंटिन्यूअस करते गए। ऐसा नहीं कि एक दिन किया और छोड़ दिया, कंटिन्यूअस करते गए दो तीन महीने, फिर रिपोर्ट निकाला गया तो फिर देखा उनके शुगर लेवल्स नॉर्मल होने लगे।
राइट।
पर एक एक्सरसाइज हम लोगों ने करवाया था जो बहुत ब्यूटीफुल था, जिसका रिज़ल्ट अमेजिंग था।
जी।
तो उसमें हम लोगों ने कहा था, वो डायबिटीज़ जो डायबिटिक पेशेंट्स जो जुड़े थे उनसे ये कहा कि आपको ऐसे व्यक्ति को, क्योंकि ये लॉकडाउन के टाइम पे किया था ये रिसर्च, तो उनसे हमने कहा कि आपको एक काम करना होगा कि आपको एक व्यक्ति को फ़ोन करना होगा जिससे आपने बहुत सालों से बात नहीं की है।
जी। बिल्कुल। ओके। ओके।
बात नहीं करने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, आपके उनके बीच में कोई लड़ाई हो गई होगी, आपको उन पे गुस्सा होगा या कुछ भी हो सकता है, पर आपको उनसे बात करनी है फ़ोन करके, ठीक है, भले वो दो मिनट पाँच मिनट, लेकिन करना ज़रूरी है। फिर नेक्स्ट डे जब पूछा गया, थोड़े लोगों ने जवाब दिया हाँ हमने बात की। उसके अगले दिन थोड़े लोगों ने कहा, हमने एक बहुत सुंदर सा उस बीच में आ, हमें जानने को मिला। तो एक भाई थे, तो लास्ट डे उन्होंने कहा हाँ आज मैंने फाइनली बात किया अपने बड़े भाई से, और वो जूम पे ही रोने लग गए।
ओके।
तो फिर हमने पूछा क्या हुआ, तो बोले बहुत साल हो गए मैंने अपने भाई से बात नहीं की। हाँ, तो बहुत काफ़ी साल हो गए, और क्योंकि मेरा भाई जो मेरे से उम्र में काफ़ी बड़ा है तो मुझे बचपन से डोमिनेट करता था और मुझे वो नहीं अच्छा लगता था। तो जैसे जैसे मैं बड़ा होता गया तो मेरे और उसके बीच का जो है ना, मेरे उसके बीच की दूरियाँ बढ़ने लगी।
हम्म।
तो मैं दूर होता गया होता गया होता गया और मेरे मन में वो खटास थी अपने भाई के लिए। फिर जैसे मेरी उम्र बढ़ी, फिर मैंने रियलाइज़ किया मैच्योरिटी आने के बाद कि मेरा भाई गलत नहीं था, वो मुझे बड़ा करने के लिए, अच्छे रास्ते पे चलाने के लिए उसने कुछ कुछ स्ट्रिक्ट मेरे साथ उसने बिहेव किया था।
ओके।
मैं मैच्योर हुआ तो मुझे ये बात समझ में आई और मैं उसको बोलना चाहता था कि तुमने जो मेरे साथ किया वो सही था, लेकिन मैं बोल नहीं पा रहा था और वो दुख मेरे अंदर था कि मैं अपने भाई से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा हूँ। तो जैसे ही हमने ज़बरदस्ती का ये करवाया सबसे, तो फाइनली उन्हें भी बात करनी पड़ी अपने भाई से, और उन्होंने कहा मेरा भाई इतना खुश हुआ मेरी आवाज़ सुन के, वो रोने लगा।
और उसका रोता हुआ आवाज़ सुन के फिर मैं रोने लगा और बोला मुझे इतनी खुशी हुई कि सालों बाद मैंने अपने भाई से बात की। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि ये जो happiness जो है हमारे, ये वैल्यू हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से ही कनेक्टेड है।
वाह,
हम जितना खुश रहेंगे उतना हमारा पेट भी खुश रहेगा।
ओके,
तो मैं ऑडियंस को ये बताना चाहूँगी कि बस खुशी मतलब ये खाया वो खाया, ये देखा वो देखा, बातें की, रिलेटिव्स के साथ टाइम स्पेंड किया, वो happiness, happiness नहीं। आंतरिक खुशी, आंतरिक खुशी आपको कैसे मिलेगी? अंदर से जब आप स्टेबल हो, रियली आप हैप्पी हो, तब आपका डाइजेस्टिव सिस्टम उस happiness को एक्सेप्ट करेगा, ऊपर ऊपर वाले को एक्सेप्ट नहीं करता है।
बिल्कुल। सिस्टर, मैंने एक चीज़ और नोटिस की है कि Spirituality एक पाथ है, वो एक जीने का तरीका है और उसके साथ में बहुत सारे प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स भी जुड़े होते हैं।
हम्म,
जैसे अगर आप Spiritual है, ज़रूरी नहीं है कि हमें सब कुछ छोड़ना है, ज़रूरी नहीं है कि हमें एक ऐसे पाथ पर जाना है जहाँ पर हम किसी से कनेक्टेड नहीं हैं, ऐसा नहीं है।
करेक्ट, yes, hmm,
जो brahma kumaris कहती है कि अगर आप ज़िंदगी में लोगों के बीच में रहते, उन सबका ख्याल रखते, अगर आप ईश्वर से कनेक्टेड हैं, तब आप ज़िंदगी सही मायने में जी रहे हैं।
yes, करेक्ट,
अब आप बात कर रहे हैं, जो हमारा सीरीज़ चल रहा है गट ब्रेन हेल्थ और ख़ास करके उसका कनेक्शन हमारे फूड के साथ है, इसमें मैं आपसे पूछना चाहती हूँ सिस्टर कि जब इन तीनों को हम प्लेस में लाते हैं, भले हो सकता है कि हमारा ब्रेन भी स्ट्रांग है, हमारा गट भी हेल्दी है, हमारा फूड हैबिट्स भी हेल्दी है, फिर भी Spirituality का ज़िंदगी में होना कितना ज़रूरी है?
hmm, hmm, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे आपने happiness का क्वेश्चन पूछा, तो वो happiness हमें आएगा कहाँ?
जी,
क्योंकि happiness हम लोगों में ढूंढते हैं, वस्तुओं में ढूंढते हैं।
right,
आज अगर मैंने कोई लेटेस्ट मोबाइल ली तो मुझे happiness रहेगा थोड़े दिनों के लिए, उसके बाद तो उसका एक अपडेटेड वर्जन आ जाएगा। कार खरीदा तो उसका अपडेटेड वर्जन आएगा।
right, right,
तो कांस्टेंट happiness हम कैसे हमें मिलेगा? वो तभी मिल सकता है जब हम उस सुप्रीम सोल से कनेक्ट होते हैं, क्योंकि अंदर से हम भरपूर रहेंगे, हम हैप्पी रहेंगे।
okay,
और अगर मैं हैप्पी हूँ तो मेरा पूरा सिस्टम खुश है, पूरा सिस्टम खुश है मतलब मैं हेल्दी हूँ।
right,
जब मैं हेल्दी हूँ तब मैं दूसरों की भी सेवा कर सकती हूँ, दूसरों को भी खुशी दे सकती हूँ। सो अल्टीमेट है ना हमारे जीवन का जो लक्ष्य है, जैसे बहुत लोग कहते हैं हमें हेल्दी रहना है, अच्छी बात है, हेल्दी रहना बहुत अच्छी, ये थॉट भी बहुत अच्छी बात है कि कोई अगर चाहता है कि मैं जंक फूड नहीं खाऊं, हेल्दी लाइफस्टाइल लीड करूं, एक्सरसाइज करूं, डाइट पे ध्यान दूं, सब कुछ बहुत अच्छी बात है। आप अपने हेल्थ को मेंटेन कर रहे हो, लेकिन सोसाइटी को आप वापस क्या दोगे? अपने आप को तो आपने बहुत अच्छा रखा, पर ये हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, हम सोसाइटी को हम भी कुछ दें, तो हम happiness दे सकते हैं।
right, right,
अब देखो हर किसी के पास में बहुत धन दौलत नहीं होती है कि वो दे, बहुत लोग बहुत कुछ नहीं दे सकते हैं, तो एटलीस्ट हम उस happiness को स्प्रेड करें।
राइट।
उस happiness को हम कैसे स्प्रेड करेंगे? जब हम खुद हैप्पी रहेंगे।
राइट।
और हम खुद कैसे हैप्पी रहेंगे? जब हम उस परमात्मा से कनेक्ट होंगे।
बिल्कुल।
तो आपका गट भी अच्छा है जैसे आप कह रहे हो, आपका ब्रेन भी अच्छा है और आप अच्छी डाइट भी ले रहे हैं, और इसके साथ साथ अगर आप सुप्रीम सोल से कनेक्टेड भी रहते हैं तो वो जो सुख है ना, वो अलग सुख है।
वाह।
और उस सुख को जब आप स्प्रेड करोगे चारों ओर, तब जो आसपास के जो लोग हैं आपके पास, वो ऑटोमेटिकली आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे।
जी।
तो है ना, वो एक अलग तरह की ब्यूटी है, अलग तरीके का happiness है।
सिस्टर, एक और पहलू इससे जुड़ता है जो बहुत इम्पोर्टेंट है। आजकल spirituality has become like a fashion.
Yes.
सब सोचते हैं कि मैं खुद Spiritual हूँ।
हम्म।
अलग अलग वेज में, ब्यूटीफुल वेज में लोग अपने आप को भगवान से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक और पहलू जुड़ता है, वो है फूड।
हम्म। हम्म।
उनका फूड एक्सट्रीमली अनहेल्दी होता है।
Yes.
Unhealthy not as burger और pizza, but as पूरी, लाइक पूरी खाना, कचौरियाँ बनाना, फिर बूंदी बूंदी के प्रसाद बंटते हैं।
हम्म hmm हम्म हम्म हम्म
मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो अनहेल्दी होती है, जो लोग Spiritual पाथ में होते हुए भी फूड हैबिट्स गलत रखते हैं।
करेक्ट।
उनके बारे में आपका क्या कहना है?
ठीक है, अभी इस पे है ना, इस एस्पेक्ट पे दो चीज़ें आ जाती हैं।
जी।
एक होते हैं कि लोग एक्चुअली Spiritual जर्नी पे चलना स्टार्ट किए, दूसरी एक ऐसे सेट ऑफ पीपल होते हैं जो कहते हैं हम बहुत Spiritual हैं। एक्चुअली वो थोड़ा सा अपने आप को कंफ्यूज कर लेते हैं। एक रिलीजियस होना अलग होता है, Spiritual होना अलग होता है।
अच्छा।
ये दो चीज़ें होती है, हाँ, तो इसमें कंफ्यूज कर लेते हैं। रही बात जैसे प्रसाद की, तो आप देखिए प्रसाद की क्वांटिटी थोड़ी सी होती है। अगर हम बूंदी थोड़ी सी खाए तो कुछ नहीं होगा, छोटा सा एक पूरी उसमें आलू डाल के खाए तो वो कुछ नहीं होगा। लेकिन जब हम सात्विक फूड की बात करते हैं तो सात्विक फूड का मतलब है तो बहुत इम्पोर्टेंट कि उसमें नो अनियन नो गार्लिक है, उसमें आपने फ्रेश फूड लिया, वो सब कुछ, लेकिन सात्विक फूड भी तामसिक बन सकता है। ये तो हाँ, तो ये एक पॉइंट है जो हमें सबको समझना होगा, क्योंकि हम समझते हैं कि हम प्योर वेजिटेरियन है, उस पर भी हम नो अनियन नो गार्लिक है तो हम सात्विक है करके, लेकिन आपने फूड लंच के लिए बनाया और आपने उसको रेफ्रिजरेट करके रख दिया, उसको ही गर्म करके आपने डिनर खाया, तो इसको सात्विक में नहीं आएगा, ये सात्विक की कैटेगरी में ये तामसिक हो जाएगा।
राइट, मैं इसी की बात कर रही थी। सात्विक खा रहे हैं। मतलब मतलब वो कैसे?
क्योंकि फ्रेश फूड आप जो भी बनाते हो, जैसे आपने दाल रोटी सब्ज़ी चावल बनाया, ये फ्रेश आपने कुक किया, इसको दो घंटे के अंदर अगर आप कंज्यूम करते हो तब वो सात्विक है।
जी। जी।
इससे जैसे जैसे धीरे धीरे टाइम बढ़ते जाएगा, और आदत हो गई है अभी क्योंकि बड़े बड़े शहरों में टाइम नहीं होता है, दोनों जॉब पे जाते हैं हस्बैंड वाइफ, तो बना नहीं पाते तो फ्रिज में रख देते हैं, उसको शाम को खाते हैं।
ओके।
उस पर भी सबसे डेंजरस क्या होता है कि फ्रिज में रखा हुआ इमीडिएटली निकाल के माइक्रोवेव में गर्म कर देते हैं।
राइट।
तो इसको हम थोड़ा साइंस, ये तो एक Spiritual एंगल हुआ कि वो सात्विक फूड अभी तामसिक हो गया है। अब थोड़ा साइंटिफिक वे में इसको अगर समझें तो फूड में कुछ बैक्टीरियाज होते हैं।
जी।
अब ये बैक्टीरियाज जो टेम्परेचर के हिसाब से बढ़ते हैं, हमारे पेट के बैक्टीरियाज अच्छे गुड बैक्टीरियाज बढ़ते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन ये फूड के जो बैक्टीरियाज टेम्परेचर, अभी फ्रेश फूड है उसमें गुड बैक्टीरियाज है, उसकी टेम्परेचर अच्छी है, आपने खाया अच्छा, लेकिन टाइम होते होते ये बैक्टीरियाज मल्टीप्लाई हो रहे हैं जो हमारे पेट के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म। राइट।
उस पर आपने उसको फ्रिज में रख दिया, फ्रिज में माइनस फोर डिग्रीज पे टेम्परेचर होता है, तो बैक्टीरियाज की ग्रोथ जो है ना स्लो डाउन हो जाती है वो ग्रोथ।
जी। अच्छा।
और हम क्या करते हैं, फ्रिज में से निकाल के उसको इमीडिएटली जब माइक्रोवेव करते हैं या कढ़ाई में डाल के हम गैस पे गर्म करते हैं तो फिर टेम्परेचर हाई हो जाता है और फिर उसमें बैक्टीरिया ज़्यादा पनपने लगते हैं।
हम्म।
तो ऐसे करते करते बैक्टीरिया जब बहुत ज़्यादा बढ़ने लगते हैं उसमें, तो वो फूड की कोई न्यूट्रिटिव वैल्यू नहीं होती है, एकदम कम हो जाती है। इतना जो हमने पौष्टिक आहार बनाया था उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू पूरी कम हो गई, प्लस वो अभी सात्विक से तामसिक हो गया। In spite of that food being a pure vegetarian food without onion, without garlic, but still it has turn to tamasic food.
oh! Okay.
इस बात पे भी फोकस करना बहुत ज़रूरी है।
जी।
फ्रेश फूड खाना, आप जितना फ्रेश फूड मतलब जो नेचर से मिल रहा है हमें रॉ फूड वो तो है, कुक्ड फूड भी अगर आप फ्रेश बना के खाते हो तो वो ज़्यादा आपकी हेल्थ को बेनिफिट करेगा।
बिल्कुल। सिस्टर दो चीज़ें हैं, एक है फूड, एक है वाटर।
हम्म।
ये दोनों चीज़ें हमारे पूरे गट को बनाती है।
यस।
वाटर, इसके बारे में आप कुछ अगर हमें रोशनी डाल सके कि किस तरह से पानी हमारे गट, ब्रेन, फूड पर असर डालता है।
हम्म। यस, देखो वाटर जो है, आज हम साइंस में स्कूल में पढ़े थे ना कि 70 टू 75% हमारी बॉडी में वाटर है।
जी।
वाटर एक बहुत इम्पोर्टेंट हमारी बॉडी का एक हिस्सा है। तो वाटर जो है न्यूट्रल होता है, ठीक है। अब ये वाटर हमारी बॉडी में जाना बहुत ज़रूरी है, तो वाटर की भी एक क्वांटिटी होती है।
जी।
हम क्योंकि इंफॉर्मेशन ओवरलोडेड है तो हमने डिसाइड करके रखा है कि दिन में चार लीटर पाँच लीटर पानी पीना चाहिए, सुबह उठते साथ में आठ ग्लास छः ग्लास पानी पीना चाहिए।
पर ऐसा नहीं है। मैं ऑडियंस को यही बताना चाहूँगी कि आपकी जो कैपेसिटी है, नंबर वन पॉइंट वाटर से रिलेटेड, आपकी अपनी जो कैपेसिटी है आप उतना ही पानी पीजिए। सुबह उठकर आप एक ग्लास से ज़्यादा नहीं पी पाते हैं तो अब फोर्स करके मत पीना। कोई भी चीज़ हम अपने बॉडी के साथ ज़बरदस्ती करेंगे ना तो वो उल्टा हमारे ऊपर असर दिखाएगा। जैसे अभी सपोज़ कोई एक पर्सन है जिस पे बिल्कुल ताकत नहीं है और मैं उनको, उनका वेट बढ़ा हुआ है और मैं उनको कहती हूँ आपको आ, कल से ही दस किलोमीटर आपको जॉगिंग करके आना होगा, पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी उनका वेट ज़्यादा है, उनकी हेल्थ अच्छी नहीं है, तो कैसे करेंगे?
Not possible.
तो ज़ोर नहीं दे सकते बॉडी पे। वैसे ही पानी ऐसे एक्स्ट्रा ओवरलोड नहीं कर सकते। तो हमारी जो भी रिक्वायरमेंट है, आपको प्यास लगती है वो टाइम पे आप पानी पीना, फिर बीच बीच में पानी पीना।
जी।
तो वाटर इस तरह से हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है। वाटर के फ़ायदे क्या है? कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, हमारे अंदर की फ्लूइड बैलेंस रहेगी। और वाटर बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम सुबह जो पीते हैं, सुबह वो भी विदाउट ब्रशिंग, और ये तो पुराना हमारा आयुर्वेदा साइंस है जिसमें कहा गया कि बिना ब्रश किए आप पानी पीना। उसका रीज़न क्या है? वाटर न्यूट्रल है, हमारे मुंह में पूरा सलाइवा भरा होता है सुबह उठते ही, आपने नोटिस किया होगा वो सलाइवा अल्कलाइन होता है।
Right.
वाटर न्यूट्रल, सलाइवा अल्कलाइन, दोनों मिक्स होकर के पेट में जब जाता है तो पेट में एसिड है, तो जो भी एसिड एक्सेस में है वो शांत होने लगता है। तो ये रीज़न है सुबह खाली पेट में बिना ब्रश किए पानी पीना, जितनी आपकी कैपेसिटी है आप पियो। अब दूसरा थोड़ा Spiritual एस्पेक्ट अगर हम देखें इसमें पानी पीना, तो पानी में बहुत सारे मेमोरीज फास्ट आ जाते हैं।
Right.
बहुत सारे रिसर्चेस भी हुए हैं, हमें पता भी है वाटर कैरीज मेमोरी करके। और पुराने ज़माने के लोग अपने, शायद अगर आपको याद हो, पता नहीं, क्योंकि आ, हम बहुत छोटे जब थे तो पापा जब ले जाते थे ट्रेन से, तो काफ़ी लोग है ना, जैसे हमारी दादी जो थी, मटका, वो जो घड़ा होता था ना मिट्टी का, उस पर पानी भर के, छोटा सुराही कहते हैं ना उसको, उसको लेके जाती थी।
जी। राइट।
फिर किसी ने धक्का धुक्का लगा दिया, किसी का हाथ लग गया तो पानी फेंक देती थी। तो हम लोग को बड़ा गुस्सा आता था, ये क्या कर दिया, पानी फेंक दिया। तो बाद में समझ में आने लगा कि वो सारी एनर्जी उस पानी में जाती है। एक Spiritual हम उसको अगर एस्पेक्ट से देखें तो, तो पानी को भी हमें सही ढंग से पीना है। और हम सबको पता है वाटर को चार्ज कैसे करते हैं, वाटर को उसमें प्योर एनर्जी कैसे देते हैं। तो पानी पीने का भी एक तरीका होता है, एक टाइम होता है, एक क्वांटिटी होती है, उन सब पे भी ध्यान देना होगा। मैं एक ज़रूर एक बात यहाँ पे कहना चाहूँगी ऑडियंस को कि बस कहीं पे लिखा है इन्फॉर्मेशन।
जी।
आप उसके, उसको पढ़ के आप वही मत करने लगना, थोड़ा सा अपना भी दिमाग आप लगाना, खुद आप खुद पर एक्सपेरिमेंट करना। जब तक खुद पर नहीं आप करोगे आपको डिफरेंस पता नहीं चलेगा।
राइट।
तो वाटर पे भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, जैसे आपने कहा।
बिल्कुल सिस्टर। सिस्टर, आज के एपिसोड में मुझे काफ़ी कुछ नई बातें पता चली, जिसमें मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी आपकी कि अगर हमें अपने गट, ब्रेन और फूड इन तीनों का ध्यान रखना है तो Spirituality को अपनी ज़िंदगी में लाना बहुत ज़रूरी है। और Spirituality और बीइंग रिलीजियस ये दो अलग बातें हैं।
Yes,
हमें दोनों ही सही हैं, लेकिन हमें देखना है कि दोनों में से कौन सी चीज़ हमें उस ईश्वर से ज़्यादा जोड़ रही है और उस बात पर चलना है।
correct,
Thank you so much sister, thank you for coming in our show. Om Shanti.
thank you. Om Shanti.
दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने जाना कि अगर खान पान अर्थात आपका जो फूड हैबिट्स है वो हेल्दी रहेगा तो आपका गट हेल्दी रहेगा, गट हेल्दी रहेगा तो आपका ब्रेन हेल्दी रहेगा। लेकिन इन सभी के ऊपर एक, उस सबसे ऊपर भी एक बात होती है कि आपका रिलेशनशिप ईश्वर के साथ कैसा है। अगर आप पूरे दिन में थोड़ा समय उसके साथ बिताएं और सही खान पान करें तो आप महसूस करेंगे कि आपकी लाइफ के जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स नज़र आ रही है ना, वो धीरे धीरे कम होने लगेगी, क्योंकि आप खुद के अंदर खुद को सॉर्टेड फील करेंगे। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में ज़िंदगी बने आसान। ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें जिंदगी बने आसान, brahma kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.